हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपको बताता हूं कि किसी भी सॉफ्ट्वेर को कम्प्यूटर से अनिंस्टॉल कैसे करते हैं तो सबसे पहले आईए यहां पर माई कम्प्यूटर या फिर कम्प्यूटर पर डबल क्लिक करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं Uninstall or Change Program इस पर क्लिक कीजिए यहां पर आपको दिखाई देंगे इतने सारी programs installed हैं मेरे computer में तो किसी भी program को अगर Uninstall करना हो तो उसको बस select कीजिए इस तरह से राइट क्लिक करके Uninstall कर सकते हैं या फिर यहां पर आपके पास option भी आ रहा है तो जब भी किसी program को Uninstall करना हो उसको select करके Carefully सिर्फ और सिर्फ उसको ही select कीजिए जिसको आप हटाना चाहते हैं अपने सिस्टम से अदरवाइस अगर कोई भी program गलती से Uninstall हो गया तो फिर वापस नहीं आपाएगा वापस आने के लिए बड़ी प्रॉब्लम हो तो बस इस पर डबल क्लिक कीजिए या फिर Uninstall कीजिए और यहां पर are you sure want to Uninstall this program तो yes कर दूंगा तो यह program मेरे computer से completely remove हो जाएगा तो अब इक लिए यहां पर no कर देते हैं इस तरह से आप कोई भी program Uninstall कर सकते हैं यहां पर आईए एक क्लिक कीजिए Uninstall क्लिक कीजिए देखिए आपके सामने तो run option आ गया are you sure you want to completely remove this program तो अगर मैं yes कर दूंगा तो यह program मेरे system से हट जाएगा तो मैं अभी no कर देता हूं कि मैं इसको हटाना नहीं चाहता है आप अगर हटाना चाहते हैं तो यस कर दीजिए और next next option एक दुबार आप पूछेगा next करने के लिए तो आप next कर दीजिए तो आप completely remove हो जाएगा आपके computer से तो आज के लिए इतना ही thanks for watching take care goodbye तो आज के लिए इतना ही दोस्तों I hope यह information आपके काम आए आपके के लिए तो आपके क्वार आपके लिए रचे कर दोस्तों करने कर दोस्तों कर दोस्तों करेना है